हाय फ्रेंड्स, साबुन, मास्क और सैनिटाइजर का इस्तेमाल कीजिए और खुद को Corona से बचाइए। लेकिन आपने अभी तक जो सेविंग की है, चाहे किसी भी तरीके का बचत आपने किया हो, उसको भी Corona से बचाने की जिम्मेदारी आपकी है। क्या आपने अपनी सेविंग का मास्क और सैनिटाइजर लिया है? दोस्तों, अभी मार्केट में दो नई Health Insurance की policy आप देख रहे हैं, Corona Rakshak और Corona Kavach. ये दो policy को गवर्नमेंट मिडिल क्लास की सेविंग को बचाने के लिए इस टाइम पर मार्केट में लाई है। इन दोनों policy को इंश्योरेंस सेक्टर की जो रेगुलेटरी बॉडी आईआरडीए है, उसने सिर्फ और सिर्फ Corona के कारण होने वाले hospitalization के लिए डिजाइन किया है और इंश्योरेंस कंपनी ने सिर्फ अपना प्रीमियम चार्ज किया है। इन policy का प्रीमियम भी आपने अभी तक जितना मास्क और सैनिटाइजर पर खर्च किया होगा उससे ज्यादा नहीं है, जिसे हम आगे देखेंगे। अभी आप मोस्टली चार कैटेगरी में से किसी एक में होंगे। एक, आपके पास खुद की Mediclaim की policy होगी, या दो, आप कंपनी के ग्रुप Mediclaim की policy के अंतर्गत कवर होंगे, या तीसरी, आप किसी ग्रुप Mediclaim policy के अंतर्गत कवर होंगे और खुद की Mediclaim की policy भी होगी। और चौथी कैटेगरी, हो सकता है आप किसी भी Mediclaim की policy के अंतर्गत कवर ही ना हो। चाहे आप किसी भी कैटेगरी में हो, आपकी सेविंग रिस्क पर है, जिसे समझने की जरूरत है। चलिए आगे बढ़ते हैं। यदि आप किसी भी Mediclaim की policy में कवर हैं तो आप तीन बात को अच्छे से समझ लीजिए। एक, मोस्टली आपकी policy PPE kit, mask, gloves और सिमिलर आइटम के कॉस्ट को कवर नहीं करेगी और इसका कॉस्ट कंसिडरेबल है, जिसे मैं बार-बार बता रहा हूं, जो आपको अपनी जेब से भरना पड़ सकता है। और दूसरी, यदि होम क्वारंटाइन होना पड़ा तो मोस्टली इसका खर्च आपकी policy कवर नहीं करेगी। और तीन, जितने दिन हॉस्पिटलाइज रहना पड़ेगा, यदि आप जॉब में हैं तो आपके उतने दिन का लीव का लॉस होगा, और यदि आप बिजनेस में हैं तो उतने दिन का बिजनेस का लॉस होगा। ऐसे कठिन टाइम पर ऑप्शन होते हुए भी किसी प्रकार के लॉस की गुंजाइश छोड़ना बिल्कुल सही बात नहीं है। यदि कोई किसी प्रकार के Mediclaim की policy में कवर ही नहीं है तो बताने की जरूरत नहीं है कि वो कितने बड़े रिस्क पर हैं। अब किसे क्या करना चाहिए, इसे Corona Rakshak और Corona Kavach Policy की बेसिक स्ट्रक्चर के साथ समझते हैं। Corona Rakshak एक बेनिफिट policy है। इस policy के अंतर्गत Claim का क्राइटेरिया पूरा होने पर आपने जितने सम इंश्योर्ड की policy ली है उसका भुगतान हो जाएगा। इस बात से कोई फर्क नहीं पड़ता कि आपके हॉस्पिटल का बिल पचास हजार है, एक लाख है या पांच लाख है, या फिर आप गवर्नमेंट हॉस्पिटल में फ्री में ट्रीटमेंट करा रहे हैं। आप जितने सम इंश्योर्ड की policy लेंगे उतने का बेनिफिट के तौर पर भुगतान हो जाएगा। इस policy के अंतर्गत आप पचास हजार से लेकर दो लाख पचास हजार तक का कवरेज ले सकते हैं। यदि आपके पास Mediclaim की policy है तो आप उसमें भी Claim कर सकते हैं और इस Corona Rakshak Policy में भी Claim कर सकते हैं। तो जिन लोगों के पास Mediclaim की policy है वो इसे जरूर ले लें, ताकि Corona होने के बाद भी उन्हें किसी प्रकार का फिनेंशियल लॉस ना हो। यदि आपका सम इंश्योर्ड कम है तो आप सुपर टॉपअप की policy ले सकते हैं और यदि आपका कंसर्न सिर्फ Corona है तो Corona Kavach Policy ले सकते हैं। ये जो Corona Kavach Policy है यह रिम्बर्समेंट की policy है, मतलब यह policy हॉस्पिटल के बिल को कवर करेगी। ये policy डायरेक्टली आपके हॉस्पिटल के बिल से लिंक है। इस policy में पीपीई किट, मास्क, ग्लव्स और सिमिलर आइटम के कॉस्ट की भी कवरेज है। साथ ही साथ होम केयर ट्रीटमेंट के कॉस्ट को भी यह policy कवर करती है। यह policy आयुष ट्रीटमेंट को भी कवर करती है, प्री एंड पोस्ट hospitalization को भी कवर करती है। इस policy में आप मैक्सिमम पांच लाख तक का कवर ले सकते हैं। इन दोनों policy में जो अंतर है उसे आप यहाँ देख सकते हैं। आप चाहें तो यहाँ वीडियो को रोककर इसे देख लें। अब बात करते हैं यदि आपके पास Mediclaim की policy नहीं है तो क्या करें। तो आपके पास दो ऑप्शंस हैं, Mediclaim की policy ले लें और साथ में Corona Rakshak Policy ले लें। यदि आप Mediclaim policy की कॉस्ट को बियर नहीं करना चाहते तो आप Corona Kavach Policy जरूर ले लें और साथ में Corona Rakshak Policy भी ले सकते हैं। यदि आप Corona Rakshak और Corona Kavach Policy लेते हैं तो दोनों policy में Claim कर सकते हैं। मैंने इन दोनों policy के ऊपर डिटेल वीडियो बनाई हुई है, उसे जरूर देखें। policy को पहले समझ लें, उसके बाद ही policy लें। अब बात करते हैं प्रीमियम की। प्रीमियम को एग्जाम्पल से देखते हैं। यदि 35 इयर्स और 45 इयर्स के लोग Corona Rakshak Policy लेना चाहते हैं, अलग-अलग policy पीरियड का अलग-अलग कंपनी का प्रीमियम आप यहां देख सकते हैं। यदि 35 इयर्स और 45 इयर्स के लोग Corona Kavach Policy लेना चाहते हैं तो उसका प्रीमियम आप यहां देख सकते हैं। आपको जो भी कंपनी अच्छी लग रही हो उस कंपनी के वेबसाइट को विजिट करके आप अपना प्रीमियम देख सकते हैं। आपका इन दोनों policy से रिलेटेड कोई भी सवाल हो तो उसे कमेंट बॉक्स में जरूर लिखें। यदि इन्फॉर्मेशन काम की लगी हो तो इस वीडियो को लाइक करके मुझे प्रोत्साहित जरूर करें और सब्सक्राइब करें इस चैनल को और जुड़ जाएं हमारे साथ इंश्योरेंस प्रोफेशनल से इंश्योरेंस की जानकारी के लिए। और अंत में many thanks for watching this video.